भी आप mutual fund एडवाइजर से इन्वेस्टमेंट के बारे में बात करते हैं तो वो एक सलाह आपको जरूर देते होंगे। हालाँकि जब एडवाइजर की बात कर रहे तो मैं एक डिस्क्लेमर दे दूँ कि मैं mutual fund एडवाइजर नहीं हूँ, मैं एनालिस्ट हूँ, मैं एनालिसिस करता हूँ मैं। हाँ, तो मैं बात कर रहा था कि mutual fund एडवाइजर जब भी इन्वेस्टमेंट की बातें करते हैं तो वो कहते हैं कि आपको तीन पैरामीटर इन्वेस्टमेंट करने के पहले तीन बातों को ध्यान रखना चाहिए, और वो तीन बातें हैं रिस्क एपेटाइट, इन्वेस्टमेंट हॉरिजन और गोल। रिस्क एपेटाइट मतलब आपको रिस्क लेने की कितनी अधिक क्षमता है। इसका मतलब यदि आपके रिस्क लेने की क्षमता अधिक है तो निश्चित रूप से आप वैसे एसेट्स में इन्वेस्ट करेंगे जिनका एक्सपेक्टेड रिटर्न काफी अधिक हो। इन्वेस्टमेंट हॉरिजन मीन्स जो भी आपने सोचा है कितने पैसे चाहिए, वो कितने वर्षों में चाहिए, कब चाहिए, आज से 10 साल बाद, 15 साल बाद, 5 साल बाद, और ये डिपेंड करता है कि आपका पर्पस क्या है और गोल जिस जो ऑब्जेक्टिव है उसमें कितने पैसे लगेंगे। इन तीनों का आपस में एक गहरा संबंध है। सामान्य अवस्था में गोल हमेशा हमें ये हमारा फिक्स होता है। यदि आप रिस्क टेकर हैं यानी रिस्क लेने की क्षमता आपको अधिक है, उस केस में आपकी रिस्क एपेटाइट बढ़ जाएगी, यानी आपकी क्षमता उन एसेट्स में इन्वेस्ट करने की बढ़ जाएगी जिसमें एक्सपेक्टेड रिटर्न अधिक हो। और जैसे ही एक्सपेक्टेड रिटर्न अधिक होगा, इन्वेस्टमेंट हॉरिजन फिक्स गोल के साथ ही अपने आप ही कम हो जाएगी। जो 15 वर्षों में आपकी पूरी हो रही थी, हो सकता है वो 12 वर्षों में ही पूरी हो जाए। लेकिन यदि आप रिस्क एवर्स हैं, जो नॉर्मल कोर्स में सारे इन्वेस्टर्स होते हैं, वो चाहते हैं कि हम रिस्क अधिक ना लें, हम ऐसे एसेट्स में इन्वेस्ट ना करें जिसमें कि रिस्क अधिक हो, हालाँकि ऑफ कोर्स उसमें एक्सपेक्टेड रिटर्न भी अधिक है। और यदि आप इस टाइप के इन्वेस्टर हैं, आपको इन्वेस्टमेंट हॉरिजन बढ़ाना पड़ेगा। इन दोनों के साथ कंडीशन है कि यदि आपका गोल फिक्स हो, लेकिन यदि आपको ऐसा लगता है कि ना ही आप रिस्क अधिक ले सकते और ना ही आप इन्वेस्टमेंट हॉरिजन बढ़ा सकते, तो उस केस में आपको गोल को कम करना पड़ेगा। और जैसे ही गोल कम होंगे, बिकॉज जैसे मैंने कहा कि रिस्क एपेटाइट आप बढ़ा नहीं सकते, मीन्स रिस्क एपेटाइट कम होगा आपका, इन्वेस्टमेंट हॉरिजन भी कम होंगे आपके, उस केस में आपको गोल को भी रिड्यूस करना पड़ेगा। ये तो बातें हो गई कि ये तीन पैरामीटर्स कौन है और कम अधिक किसको क्या करेंगे, तो गोल को कैसे कम करना पड़ेगा, अधिक करना पड़ेगा, उसकी बातें हैं। नॉर्मल कोर्स में हम जानते हैं कि mutual fund में इन्वेस्टमेंट के लिए दो मोड ऑफ इन्वेस्टमेंट हैं, दैट इज SIP और लमसम। नॉर्मल कोर्स में हम ये कहते हैं कि SIP mode of investment lump sum mode of investment से बेहतर है। हालाँकि यदि आप रिटर्न की बातें करेंगे तो लमसम में SIP के कंपैरिजन में अधिक रिटर्न मिलता है, लेकिन इसके साथ साथ लमसम में एक रिस्क भी है, बिकॉज लमसम में वही इन्वेस्टर्स बेहतर रिटर्न ओवर द SIP, बेहतर रिटर्न।
पा सकता है जिसको कि ये पता हो कि अब स्टॉक मार्केट का ऊँट किस करवट बैठेगा। और जो हम अक्रॉस द बोर्ड जो सबसे बड़े इन्वेस्टर्स हैं वॉरेन बफेट, उनका ये कहना है कि आप मार्केट को टाइम आउट नहीं, टाइम नहीं कर सकते। इसका मतलब ये पता करना बहुत मुश्किल है कि मार्केट अब अपवर्ड जाएगा, डाउनवर्ड जाएगा, फ्लैट जाएगा, क्या होगा। हो सकता है जो आपने एंटिसिपेट या एस्टिमेट किया हो मार्केट उसी डायरेक्शन में मूव कर रहा हो, but it is just a chance. ये नॉर्मल कोर्स में ऐसा नहीं होता। इसीलिए कहा जाता है कि SIP mode of investment over the lump sum mode of investment बेहतर रिटर्न माना जाता है। और इसके बारे में यदि आपको कुछ और जानकारी चाहिए, आपको जानकारी है तो अच्छी बात है, और यदि कुछ चाहिए तो हमारे प्लेलिस्ट में जाके इसके बारे में आप जानकारी ले सकते हैं। आज हम चर्चा करेंगे कि यदि आपने जस्ट अपना कैरियर अभी स्टार्ट किया हुआ है और आपको फोर बेडरूम्स का फ्लैट कोई पर्टिकुलर, पर्टिकुलर लोकेशन पे आपको पसंद हो, हो गया है, आप चाहते हैं कि वो फ्लैट्स को वो आप परचेज कर लें, लेकिन चूंकि आपने जस्ट कैरियर स्टार्ट किया है तो आपके पास कोई कॉर्पस भी नहीं है और कोई बैंक, कोई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन भी आपको लोन देने के लिए तैयार नहीं है। उस केस में आप चाहेंगे कुछ ऐसा मोड ऑफ इन्वेस्टमेंट हम, हम अप्लाई करें, कुछ ऐसा मोड ऑफ इन्वेस्टमेंट यूज करें सो that कि पंद्रह वर्षों के बाद, दस वर्षों के बाद आप के पास इतने पैसे हों कि जो फ्लैट की कीमत आज एक करोड़ रुपए है वही फ्लैट आप पंद्रह वर्षों के बाद या दस वर्षों के बाद खरीद सकें। जनाब, इस केस में आपको एक फाइनेंशियल गोल अचीव करना, वो फिक्स करना पड़ेगा कि दस साल में आपको कितने पैसे चाहिए। सामान्य अवस्था में लोग ये कहते हैं कि चूंकि एक करोड़ का फ्लैट है तो दस साल के बाद हमें एक करोड़, दस साल या पंद्रह वर्षों के बाद हमें एक करोड़ चाहिए, लेकिन जनाब ऐसा नहीं होता है, बिकॉज वो जो एक करोड़ रुपए हैं वो आज की वैल्यू है एंड ड्यू टू इन्फ्लेशन दस वर्षों में, पंद्रह वर्षों में उसकी वैल्यू कम हो जाएगी। और या यूं कह सकते हैं कि जो फ्लैट्स आज एक करोड़ की है, पंद्रह वर्षों के बाद वो हो सकता है दो करोड़ की हो जाए, डेढ़ करोड़ की हो जाए। सो इस ये पता करने के लिए कि आज की एक रुपए या एक करोड़ रुपए पंद्रह वर्षों के बाद क्या होगा, उस एग्जाम्पल देकर के बताना चाहता हूं कि जैसे आप चाहते हैं कि एक करोड़ की फ्लैट आज के दिन में है, पंद्रह वर्षों के बाद आप चाहते हैं कि कितने पैसे, कितने फाइनेंशियल गोल फिक्स करें सो दैट वो फ्लैट हम परचेज कर सकें। तो देखें आप इस तरह से कर सकते हैं कि ये एक करोड़ है, एक करोड़ और इन्फ्लेशन मान लिया आपने कि पाँच परसेंट के हिसाब से है और पीरियड आपका पंद्रह वर्षों के बाद चाहिए वो एक करोड़, तो पंद्रह वर्षों के बाद ये एक करोड़ जो है ये हो जाएगा आपका दो करोड़ सात लाख नवासी हजार दो सौ इक्यासी रुपये उनासी पैसे के, के आसपास। इसका मतलब सीधे साफ शब्दों में जिस चीज़ की कीमत आज के दिन में आपके फ्लैट की कीमत एक करोड़ रुपए है, वो पंद्रह वर्षों के बाद वही फ्लैट्स यदि पाँच परसेंट इन्फ्लेशन को हम एज्यूम करें तो दो करोड़ सात लाख नवासी हजार, इसका मतलब दो करोड़ आठ लाख के आसपास आपको वो फ्लैट्स मिलेंगे। सो आपकी जो फाइनेंशियल गोल होंगी after fifteen years that would be टू करोड़ एट लैक्स के आसपास। अब अब यदि आप ये चाहते हैं कि आपको 15 वर्षों के बाद दो करोड़ आठ लाख के आसपास फंड चाहिए, सो that जिस फ्लैट की कीमत आज के दिन में एक करोड़ रुपए है वो फ्लैट्स भी 15 वर्षों के बाद आप परचेज कर सकें। इसके लिए आपको ये पता करना है कि आपका मंथली SIP कितना हो, मीन्स इंस्टॉलमेंट कितना हो मंथली, और किस एसेट में, किस, किस एसेट में लगाएं, कितने परसेंट वाले एसेट में लगाएं, सो that 15 वर्षों के बाद हमारा कॉर्पस जो है दो करोड़ आठ लाख के आसपास हो जाए। इसके लिए आप ये देखें कि हम एक सिंपल एग्जांपल दे रहे हैं कि आपने माना कि इंस्टॉलमेंट आपका पचास हजार रुपये महीने का आपने किया और कुछ ऐसे एसेट्स में आप इन्वेस्ट कर रहे हैं जिनका रिटर्न फॉर एग्जांपल थर्टीन परसेंट है और आप जानते हैं कि आपके पास टेन्योर समय जो है आप पंद्रह वर्षों के बाद चाहते हैं, तो आपको ये पता करना है कि क्या पचास हजार पर रुपए पर मंथ यदि ऐसे एसेट्स में इन्वेस्ट करें जहां का कि रिटर्न थर्टीन परसेंट है तो क्या हमारा गोल अचीव होगा दो करोड़ आठ लाख का। तो हम देखते हैं जनाब, ये दो करोड़ उनसठ लाख छब्बीस हजार दो सौ उनतालीस रुपए के, आ, के आसपास हो जाएगा। इसका मतलब थोड़ा हमें चाहिए दो करोड़ आठ लाख के आसपास, तो यदि इसको पैंतालीस हजार कर दें, यदि हम इसको यदि पैंतालीस हजार पर मंथ करते हैं थर्टीन परसेंट के इंटरेस्ट पर ही, इट कम्स टू दो करोड़ तैंतीस लाख चौंतीस लाख के आसपास। इसका मतलब और भी स्कोप्स हैं हमारे पास कम करने का। चालीस हजार यदि कर दें और तेरह परसेंट इंटरेस्ट यदि रखें तो हम देखते हैं कि दो करोड़ सात लाख चालीस हजार के आसपास। इसका मतलब जो आपका, जो आपकी टारगेट था दो करोड़ आठ लाख के आसपास का, वो यदि आज के दिन में चालीस हजार रुपए वैसे एसेट्स में इन्वेस्ट करें जिसका एक्सपेक्टेड रिटर्न तेरह परसेंट है, तो पंद्रह वर्षों में आपका ये टारगेट फाइनेंशियल गोल पूरे हो जाएंगे। आप इस पोजीशन में पंद्रह, पंद्रह वर्षों के बाद होंगे कि आप वो फ्लैट्स को खरीद सकें। लेकिन जनाब हो सकता है इंस्टॉलमेंट चालीस हजार शायद आप SIP ना कर सकें। अब इसके लिए क्या करना पड़ेगा, आप दो ही चीजें करनी पड़ेंगी। या तो आपको वैसे एसेट्स में इन्वेस्ट करने होंगे जिनका एक्सपेक्टेड रिटर्न तेरह परसेंट से अधिक है। मान लीजिए आप चाह, आपको लगता है कि आप तीस हजार पर मंथ से अधिक का SIP नहीं कर सकते, तो देखें कि यदि आप तेरह परसेंट वाले एसेट्स में इन्वेस्ट करेंगे तो ये एक करोड़ पचपन छप्पन लाख के आसपास आएगा। इसका मतलब या तो आपको टेन्योर बढ़ाना पड़ेगा या आपको ऐसे एसेट्स में इन्वेस्ट करना पड़ेगा जिसका रिटर्न तेरह परसेंट से अधिक है। तो यदि हम ये जानना चाहें कि कितना परसेंट के एसेट में इन्वेस्ट करें, for example if I took it as fifteen percent, तो ये एक चौरासी के आसपास होता है। इसका मतलब नहीं, और भी कुछ एसेट्स में करने पड़ेंगे। मान लीजिए ट्वेंटी परसेंट वाले एसेट्स में हम इन्वेस्ट करते हैं तो ये दो करोड़ छियासी लाख के आसपास होता है। इसका मतलब आपने देखा ये अचानक बढ़ गया, तो हो सकता है ये पंद्रह से बीस परसेंट के बीच कोई है। मान लीजिए सत्रह परसेंट हमने माना तो इट कम्स टू दो करोड़ बीस लाख, इसका मतलब सोलह सत्रह परसेंट के आसपास। यदि आपका SIP करने की कैपेसिटी थर्टी थाउज़ेंड पर मंथ है और टेन्योर आपका फिफ्टीन ईयर्स है तो आपको तीस हज़ार रुपये वैसे एसेट्स में इन्वेस्ट करने पड़ेंगे जिसका एक्सपेक्टेड रिटर्न सेवनटीन परसेंट के आसपास है। अब आपको लगता है कि सेवनटीन परसेंट के आसपास का रिटर्न, इसका मतलब आपको कुछ हायर रिस्की एसेट्स में इन्वेस्ट करना पड़ेगा और आप रिस्क एवर्स हैं। अब आपके पास क्या व्यवस्था है, हमने बताया था आपको कि सामान्य अवस्था में गोल हमेशा फिक्स होते हैं, लेकिन यदि आप रिस्क भी अधिक नहीं ले सकते, SIP का इंस्टॉलमेंट भी अधिक नहीं बढ़ा सकते, टाइम भी नहीं बढ़ा सकते, तो आपको गोल ही कम करने पड़ेंगे। हो सकता है वो गोल यदि आप चाहें कि भाई दो करोड़ आठ लाख नहीं, एक करोड़ पचास लाख करने पड़ेंगे, तो उस केस में देखें यदि आपने एक्सपेक्टेड रिटर्न कम कर दिया और ये कर दिया चौदह परसेंट के आसपास, टाइम वही पंद्रह साल के आसपास है, देखिए एक करोड़ उनसठ लाख छप्पन हजार के एक करोड़ सत्तर लाख के आसपास हो जाएगी। इसका मतलब हमने यहाँ क्या देखा कि यदि आप एक करोड़ आज के दिन में किसी फ्लैट्स की वैल्यू है और आप चाहते हैं कि पंद्रह वर्षों में यही फ्लैट्स हम खरीदें तो कितने पैसे कितने SIP करने पड़ेंगे, तो मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, इसको यदि मैं पैंतालीस हज़ार के आसपास देता हूं और इसको देता हूं चौदह परसेंट के आसपास, इसको ये कर दूं तेरह परसेंट के आसपास, यदि तो तेरह परसेंट के आसपास में ये दो करोड़ तैंतीस लाख के आसपास होता है। इसका मतलब यदि बारह परसेंट के एसेट में यदि करूं तो हम देखते हैं कि इट कम्स टू अराउंड दो करोड़ चौदह लाख के आसपास। इसका जैसे मैंने पहले बताया था कि आज के दिन में एक करोड़ रुपए, इन्फ्लेशन रेट फाइव परसेंट, पीरियड आपके पास पंद्रह वर्ष, तो ये दो करोड़ आठ लाख के आसपास बनते हैं। और दो करोड़ आठ लाख अचीव करने के लिए आपको करीब यदि यहाँ पैंतालीस हज़ार यदि करते हैं बारह परसेंट के उस पर तो दो करोड़ चौदह लाख बनता है। यदि इसको हम forty four, forty three thousand per month यदि कर दें तो इट कम्स टू दो करोड़ चार लाख। इसका मतलब ये तैंतालीस हज़ार पाँच सौ के आसपास यदि करेंगे तो शायद कुछ बात बन जाए हमारा। तैंतालीस हज़ार पाँच सौ करते हैं तो इट कम्स टू दो करोड़ सात लाख, इसके आसपास का ये बन जाता है। हो सकता है थोड़ा सा और बढ़ा दें सौ दो सौ रुपये तो शायद ये हो जाएगा। या यदि आपको लगे कि ये अधिक है, आपको रिटर्न का यदि ये सोचते हैं कि तीस हज़ार है तो आपको रिटर्न का ऐसे एसेट में इन्वेस्ट करने पड़ेंगे जहां का रिटर्न अधिक है, ये लगता है ये भी नहीं हो सकता है, रिस्क लेना नहीं चाहते हैं तो आपको निश्चित रूप से टेन्योर बढ़ाने पड़ेंगे। और यदि ये भी नहीं हो सकता है तो निश्चित रूप से आपको फाइनेंशियल गोल पूरे करने करेंगे, ये करने पड़ेंगे। सो इससे हमें ये बात समझ में आ रही है कि यदि कोई चीज़ आज के दिन में एक करोड़ का है तो अगले पंद्रह वर्षों के बाद हमें कितने रुपए चाहिए सो दैट हम अपना फाइनेंशियल गोल पूरा करके जो हमारा ड्रीम हाउस है उसको मैं परचेज कर सकूं। Thank you.